अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope all of you are doing so great. So winters भी स्टार्ट हो चुके हैं, बल्कि स्टार्ट हो गए हैं, दिसंबर भी स्टार्ट हो गया है। सो, यहाँ जी मैं शाम से व्लॉग स्टार्ट किया है। मैं बनाने लगी हूँ आलू गोभी का सालन। ये देखें झटपट रेडी हो गया, <laughs> बिल्कुल भी नहीं झटपट रेडी हुआ। तो मैंने रेसिपी शेयर नहीं की क्योंकि मैं नेक्स्ट आपके साथ meat pulao की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इस व्लॉग में dood sawaiyan बनाएंगे हम और हम मार्केट भी जाएंगे और मेडिसिन लेने भी जाएंगे। सो मैंने सोचा कि सब्ज़ी गोश्त है, इसकी रेसिपी फिर कभी इंशाल्लाह जो है आपके साथ शेयर करूँगी। सो मैंने आलू वाले पराठे बनाए थे, उसी के मिक्सचर की ना तीन टिक्कियाँ बनी थी और मैंने अपने पापा के लिए बना ली थी, उन्हें बहुत अच्छी लगती हैं। सो प्रॉपरली भी आलू कबाब की जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत जल्द, बहुत ही मज़ेदार और सिंपल सी रेसिपी है। तो यहाँ मैं खाना सर्व करने लगी थी रात का, आलू गोभी के और चिकन बनाया था, बहुत मज़ेदार बना था, सबने वैसे बड़ी तारीफ़ें की थी। उसके बाद जी ये है अगली सुबह और यहाँ मैं अपने ताया अबू और पापा के लिए बनाने लगी हूँ कॉफ़ी। यहाँ एक ताया अबू ने कॉफ़ी पीनी है ब्लैक कॉफ़ी, और मेरे पापा ने पीनी है ब्लैक कॉफ़ी में थोड़ा सा दूध ज़्यादा, और एक ताया अबू ने पीनी है चाय। सो तीनों भाइयों ने तीनों डिफरेंट चीज़ें <laughs> पीनी है। सो यहाँ जी कॉफ़ी बन रही है, ब्लैक कॉफ़ी है। सो uh, मेरे पापा पीते हैं हाफ़ पानी और हाफ़ दूध, और ताया अबू बिल्कुल ब्लैक कॉफ़ी पीते हैं। सो यहाँ मैं उनके लिए कॉफ़ी बना रही थी और यहाँ मैं देखिए थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी, बिल्कुल शुगर फ्री। सो कॉफ़ी वैसे जो है ना वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छी रहती है ब्लैक कॉफ़ी, लेकिन जिनको migraine जैसी मुसीबत है <laughs> वो बिल्कुल भी कॉफ़ी और चाय बिल्कुल ना पिया करें, क्योंकि मैं ख़ुद इस चीज़ से गुजरी हूँ और चाय और कॉफ़ी डॉक्टर सख्ती से मना करते हैं। खैर यहाँ पे चाय और दोनों कॉफ़ी रेडी हो चुकी हैं, अब मैं उन्हें जाकर दे दूँगी क्योंकि नाश्ते हो चुके थे, नाश्ते होने हैं इसके बाद। <laughs> सो ये तीनों चीज़ें रेडी हो गई हैं, तीनों भाइयों के मैं उन्हें जाके सर्व कर दूंगी। खैर उसके बाद जी आते हैं नाश्ते की तरफ, और नाश्ते में ऑब्वियसली रात को बना था सालन गोभी का, तो अगले दिन हंड्रेड परसेंट है कि गोभी वाले पराठे ही बनेंगे। तो ये जी स्टफ्ड पराठे, गोभी वाले पराठे बने थे। और आजकल सर्दियों में ना ज़्यादातर स्टफ्ड पराठे बनते हैं, कभी मूलियों वाले, कभी आलूओं वाले, और अगर गोभी बन जाए तो फिर गोभी वाले पराठे। ये देखें जी माशाल्लाह मज़ेदार से पराठे जो हैं वो रेडी हो चुके हैं। सब ने गोभी वाले पराठे खाए थे। और उसके बाद मैंने एंड पे अपना नाश्ता बनाया, स्लाइस एग और सालन। और इसके बाद हम जा रहे हैं हॉस्पिटल, हम जाएंगे शिफा हॉस्पिटल, और वहाँ मेरी मामा की कुछ तबीयत ठीक नहीं है, वो उन्होंने चेकअप कराना है, और मुझे भी मेरी migraine की मेडिसिन लेनी थी। खैर ये है ए स्टोर से मैंने लिया था बैग, और इसकी क्वालिटी और इसकी इतना स्पेशियस बैग है अंदर से, तो मैंने बैग फिर चेंज कर ही लिया, मतलब न्यू नहीं लिया, कुछ टाइम पहले लिया था, लेकिन बैग से चीज़ें चेंज कर ली। साथ ही मैंने शॉल न्यू ली थी, वेलवेट वाली पट्टी, मैंने कहा सर्दियाँ आ गई ना तो नाइस लगेगी वेलवेट वाली। सो ये जी हम चले गए थे शिफा हॉस्पिटल।
और ये जी कोहिनूर सिटी मशहूर हमारे शहर का एरिया। और मैं वैसे बात करती जा रही थी, मैंने कहा मामा वापसी पे ना कुछ वैरायटी देखेंगे, लेकिन वापसी पे क्या हुआ कि हम लोग चले गए हम लोग चले गए थे बर्तन ख़रीदने। खैर शिफा हॉस्पिटल आ चुके थे और ये हॉस्पिटल जो है ना बड़ा ही अच्छा है कसम से, इनका स्टाफ और सब कुछ, डॉक्टर्स भी बहुत अच्छे हैं। ये मैंने जो डॉक्टर ने दी माइग्रेन की दवाई, मैं इसे गौर से इसलिए देख रही थी, मामा की दवाइयाँ वो दे रहे थे तो मैं देख रही थी, मैं कोई तीन चार डॉक्टर से दवाइयाँ ले चुकी हूँ, बट ये माइग्रेन मेरी जान नहीं छोड़ रहा। लाइक सोती भी माइग्रेन के साथ हूँ और उठती भी माइग्रेन के साथ हूँ। खैर उसके बाद जी हम लोग मेडिसिन से तो फारिग हो चुके थे, सो हम लोग वापस वापसी पर ही ये शॉप है तो यहाँ से लेनी थी कुछ चीज़ें। स्पेशली मैं गई थी कढ़ाई लेने डेली, जिसमें हम खाना बनाते हैं ना, वो वाले वो वाली कढ़ाई जो थी वो बिल्कुल जो है वो ठीक ख़राब हो गई थी, तो मेनली मुझे वो चाहिए थी क्योंकि खाना तो रोज़ाना बनाना है। तो यहाँ फिर मैं ये चीज़ें, खैर टी शर्ट लेना था एक, लेकिन मुझे यहाँ पे कोई इतना डिज़ाइन ख़ास नहीं लगा। और वैसे भी फिर हम लोगों ने खाली कप ले लिए थे और मुझे चाहिए थी रेड कलर की कढ़ाई। मेरा दिल था रेड कलर की इस दफ़ा कढ़ाई ख़रीदने का, लेकिन लेकिन इनके पास सिर्फ यही वाले कलर और डिज़ाइन अवेलेबल था ये, तो मैंने फिर यही ख़रीद लिया क्योंकि हम ऑलरेडी हॉस्पिटल से लेट हो चुके थे और घर भी जाकर खाना भी बनाना था। ये देखिए इनके पास शेप्स में काफ़ी ज़्यादा डिज़ाइंस थे, लेकिन कलर सिर्फ एक यही था। उसके बाद बहुत सारे प्यारे प्यारे से कस्टर्ड सेट्स भी थे और एक ख़रीदा भी था। उसके बाद मुझे याद आया एकदम से कि घर में छुरियाँ बिल्कुल भी नहीं है, मतलब जो है ना किसी काम की नहीं रह गई। तो फिर खैर ये वाले कप ख़रीदे, मुझे बहुत अच्छे लगे थे ये पहली ही नज़र में, तो ये वाले हमने कप ख़रीद लिए थे। और उसके बाद हम लोग आ गए घर और ऑब्वियसली सर्दी ही है, सर्दियाँ हैं। आकर हमने जी पी चाय, ये मामा मेरी मामा ने चाय बाकर खानियाँ खाई और मैं और मेरा भाई एक ही कप शेयर कर रहे थे। और उस वो ट्यूशन से एकदम से आया और उसने आके लगा दिया, मैंने भी चाय पीनी, मैंने भी पीनी। मैंने कहा भैया मेरे साथ शेयर करके तुम पी लो, मैं जा नहीं रही दोबारा बनाने। खैर हम लोगों ने यहाँ पे चाय पी और माँ मुझे यहीं पे कह रही थी कि जल्दी चाय पियो और किचन में जाओ क्योंकि खाना बनाना है, क्योंकि मगरिब के बाद पापा घर आ जाते हैं तो खाना तो रेडी होना चाहिए ना उनके आने से पहले। तो जी यहाँ पे गोश्त बना रही हूँ, मीट पुलाव बनाना है। तो मैंने मम्मा को कहा कि आप बनाएं, मैंने मेरी तबीयत, मुझे माइग्रेन ने ऐसा कर <laughs> खैर यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ ये मछली वाली बोटियाँ, मुझे तो कसम से ये कच्ची भी इतनी अच्छी लगती हैं ना, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। मछली वाला मछली वाला हिस्सा होता है ना गोश्त का, तो ये बहुत मज़ेदार लगती हैं। खैर मैंने दालचीनी और मोटी इलायची और नमक, ये तीनों चीज़ें डाल के ना, मम्मा कहती हैं बस ये चूल्हे पे चढ़ाओ और बाकी के मैं बना लूँगी, आज तुम मत बनाओ खाना। खैर फिर इसमें मैंने डाला पानी और इसको तकरीबन सीटी लगानी थी, ऑब्वियसली 10 से 15 मिनट लग गए थे इसको पकने में, ठीक है। और ये ऊपर रख दिया था, मैंने कहा चलो सवैयाँ मैं ख़ुद बना लेती हूँ, बाकी का फिर मम्मा कर लेंगे आके। उसमें मैंने मैं बनाती हूँ सवैयाँ, कस्टर्ड, जो भी चीज़ें होती हैं ना स्वीट डिज़र्ट्स मैं बनाती हूँ ऑलपर्स में, मतलब जो भी ये डब्बे वाला दूध मिल जाए, क्योंकि जो घर वाला दूध है ना नो डाउट उससे भी बहुत मज़ेदार बनेगा।
लेकिन ना मुझे आ, होता है कि इनसे ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। वैसे आप जो भी चाहें यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें मैंने सिंपली सिर्फ डाली शुगर और इलायचियाँ और that's all, और कुछ भी नहीं डाला मैंने इसमें। सिर्फ उसके बाद जब दूध बॉयल हो मतलब गर्म होना शुरू हो गया था, मैंने इसमें सवैयाँ डाल दी। सो बारीक सवैयाँ जो पैकेट्स में मिलती हैं, तो वो डाल के बस दो तीन मिनट इसको पकाया और हमारी मज़ेदार सी सवैयाँ रेडी थी। क्योंकि खाने के बाद जो है मैंने कहा सब खा लेंगे। सो सवैयाँ जो है ना, दूध वाली सवैयाँ शुरू शुरू में, हालांकि ये इतनी इजी रेसिपी है बनाने के लिए, बट हमेशा क्या होता था मैं सवैयाँ बहुत ज़्यादा ऐड कर देती थी, जिसकी वजह से ऐसे लगता था जैसे सवैयों में दूध डाला है, ना कि दूध में <laughs> सवैयाँ डाली है। I hope कि आप लोग समझ रहे होंगे मैं क्या कह रही हूँ। खैर मैंने बहुत ही कम डाली थी क्योंकि ये पक के ना बहुत ज़्यादा I think ज़्यादा हो जाती हैं, लाइक जैसे चावल ज़्यादा हो जाते हैं ना उसी तरीके से। खैर फिर मैंने इनको थोड़ा सा हल्का सा ठंडा किया और इनको मैंने डाल दिया फ्रीज़र में रख दिया कि चलो अब तुम लोग ठंडे हो जाओ। जब तक वो ठंडी हो रही थी फिर मामा आ गई किचन में और ये मैं बोटी चेक कर रही थी कि गल गई है या नहीं, लेकिन ये गल चुकी थी। उसके बाद मामा ने बनाए चावल जो कि बड़े ही मज़ेदार बने थे। तो प्याज सिर्फ ब्राउन करके उसके अंदर जो हमने गोश्त गलाया था वो ऐड कर दिया, ज़ीरा डाला और ये लहसुन अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट डाल के इसमें डाल दिया पानी और दादरी मिर्च डाल दी थी और उसके बाद इसमें हमने चावल डाल दिए। बहुत इजी और सिंपल सी रेसिपी थी। वैसे मुझे चावल बनाने आते हैं लेकिन मेरा बिल्कुल दिल नहीं था, मेरी तबीयत ख़राब थी। खैर उसके बाद ये जो हड्ड थे ना अंदर, ये अलग से डाले थे, वरना क्योंकि गोश्त भूनते हुए अगर डालते फिर चावलों के साथ ना वो टूट जाते हैं चावल। खैर दही रायता जो था वो रेडी कर लिया था, मूलियाँ कटिंग कर ली थी और ये दम आ चुके हैं चावलों को और इतने मज़ेदार चावल रेडी हुए थे माशाल्लाह से, सबको बहुत अच्छे लगे थे। मैं पापा से पूछ रही थी पापा बर्तन उठा लूँ, तो कहते हैं नहीं नीयत नहीं भरी, वैसे पेट भर गया। खैर उसके बाद जी हमारा डिनर ख़त्म हो गया। इसके साथ ही हमारा व्लॉग भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, लेकिन नहीं आखिरी चीज़ रह गई जो कि चाय, इंपॉर्टेंट चीज़ आजकल सर्दियों में, सुबह चाय, दोपहर चाय, शाम में चाय और रात में चाय। यहाँ मैं चाय बना रही थी, साथ साथ मैंने सोचा मैं व्लॉग का एंड कर लूँ। So if you like my vlog so keep sharing with your friends and family. दालचीनी मैंने ऐड की थी, मेरे तायबू ने कहा था दालचीनी ऐड करके चाय बनाना ताकि हज़म हो जाए खाना। खैर यहाँ पे चाय भी रेडी हो चुकी थी। So subscribe my channel, bell icon ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि डेली आने वाले vlogs का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट व्लॉग में, और अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। Subscribe the channel and again if you like the vlog keep sharing with all of your friends and family. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।